तो ब्लड ग्रुप की जब अपन बात कर रहे हैं तो हमको ये भी समझ लेना है कि it totally depends on the dominant और रेसेसिव एलील्स। मैंने ये आपको जो बताया था कि आई ओ जो है ये पूरी तरह से रेसेसिव के ऊपर ये कैरेक्टर है बच्चों। और आपको पता है ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे जब हम लोग बड़े हमारे घर में होते हैं तो यू, आ, आप, आपकी नहीं चलती है वहाँ पर ना। यही होता है कि आप चाहते हैं कि मुझे ये काम करना है, लेकिन आपके बड़े जो है वो आपको समझाते हैं और आपको बताते हैं कि नहीं ये काम आपके लिए ठीक नहीं है, आपके लिए ये काम बेटर है। लेकिन जब आपके घर में कोई बड़ा नहीं होता है, जब आपके पेरेंट्स आपके घर में नहीं होते हैं, तब आप वही काम करते हैं जो आपको पसंद है, है ना। वैसे ही कुछ यहाँ पे जो ये रेसेसिव कैरेक्टर है ये बिल्कुल आपके जैसे हैं, है ना। जब आप दो छोटे बच्चे मिलेंगे, दो छोटे बच्चे मतलब जब आई ओ और आई ओ आपस में मिलेंगे, तब हम बोल सकते हैं कि ये जो कैरेक्टर है this will be able to express itself, तब ये अपने आप को एक्सप्रेस कर पाएगा बच्चों। और अगर हम बात करें इस कैरेक्टर की, है ना, तो अगर देखिए यहाँ पर ये डोमिनेंट है और ये रेसेसिव है, तो इन दोनों में कौन, अ, वहां पर अपने कैरेक्टर को एक्सप्लेन कर, अ, एक्सप्रेस कर पाएगा, वो होगा आपका आई ए, है ना, मतलब ये डोमिनेंट है और दूसरा रेसेसिव है। इसी तरह से अगर हम बी की बात करेंगे, आई बी है ना, और आई ओ, इसमें भी ये बी जो है वो यहाँ पर डोमिनेंट बन जाएगा और ब्लड ग्रुप जो है इस केस में ए कहलाएगा, लेकिन यहाँ पर this will be blood group B. इस तरह से बच्चों ये, अ, ब्लड ग्रुप जो है वो डिपेंड होता है आपके, अ, जीन्स के ऊपर और को डोमिनेंस के ऊपर। आपने जब लॉ ऑफ डोमिनेंट, अ, डोमिनेंस या फिर लॉ ऑफ इनहेरिटेंस जब आपने सीखा था, उसी में लॉ ऑफ को डोमिनेंस की बात आपने समझी थी, जिसमें रेड कलर का फ्लावर और ऑरेंज कलर का फ्लावर, अ, या ऑरेंज नहीं येलो था वो, दोनों आपस में मिलते हैं। So there will be a different kind of colour, वहां पे दोनों का एक मिला जुला कलर आपको देखने को मिलेगा। वही वैसे ही कुछ यहाँ भी in the, in the case of this blood group also the same thing is happening, है ना। तो उसी के कारण आपका ब्लड ग्रुप जो है वो यहाँ पर डिपेंड करता है या फिर बन पाता है। ये तो रही ब्लड ग्रुप की बात, लेकिन आपने ये भी देखा होगा कि कुछ लोग जब आप उनसे ब्लड ग्रुप के बारे में बात करेंगे तो वो बोलेंगे कि मेरा ब्लड ग्रुप तो ए है, मेरा ब्लड ग्रुप बी है, मेरा ब्लड ग्रुप ए बी है या फिर ओ है। इस तरह से हमने ये चार ब्लड ग्रुप की बात अभी तक की है और किस बेसिस पे की है, एंटीजन और एंटीबॉडी के बेसिस पे की है। लेकिन जब हम इसके आगे बात करते हैं बच्चों, तो कई बार हमको सुनने को मिलता है कि ये दो चीजें इसमें देखने को मिलती है। एक होता है ए पॉजिटिव और दूसरा होता है ए नेगेटिव, है ना। वैसे ही यहाँ पर ब्लड ग्रुप बी में भी बी पॉजिटिव और ए नेगेटिव देखने को मिलेगा, इसमें भी ए बी पॉजिटिव और ए बी नेगेटिव देखने को मिलेगा। ओ के केस में भी सेम है बच्चों, यहाँ भी ओ पॉजिटिव और ओ नेगेटिव देखने को मिलेगा। मतलब देखिए अब ब्लड ग्रुप कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ ब्लड ग्रुप हो गए on the basis of the plus and the minus और पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव। लेकिन यहाँ पे ये वैसा चार्ज नहीं है जितना जैसा हम अभी तक केमिस्ट्री में पढ़ते आए हैं। ये चार्ज वैसे नहीं है कि इन्होंने यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन गेन करा होगा या डोनेट करा होगा, ऐसा कुछ यहाँ पे नहीं हो रहा है। This positive and the negative charge और sign is coming on this blood group is because of this R H factor. ये जो आर एच फैक्टर था, जैसा हमने वहां पर एंटीजन की बात करी थी, कोई भी आरबीसी जब हम बात करेंगे उस आरबीसी के ऊपर you will be able to see a structure जिसको हम लोगों ने एंटीजन नाम दिया था। उस एंटीजन का जो न-, नाम हमने दिया है बच्चों, एंटीजन के कारण वो ब्लड ग्रुप वो नाम उसको मिला है, है ना। वैसे ही इस आरबीसी की सरफेस पे, इसी आरबीसी की सरफेस पे what we will be able to see a another kind of structure, एक दूसरा स्ट्रक्चर वहां पे होता है। ये स्ट्रक्चर सबसे पहले रीसस मंकी के बॉडी में देखने को मिला था या फिर रीसस मंकी के ब्लड में ये देखने को मिला, है ना। तो उसी रीसस मंकी में मिलने के कारण सबसे पहले उसी में देखा गया, उसके ब्लड में ये देखा गया, तो ये आरएच जो है वो यहाँ पर हमारे ब्लड ग्रुप में भी देखने को मिला। और अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में करीबन 80% लोग जो है, या पूरी दुनिया में 80% जो लोग हैं उनका पॉजिटिव ब्लड ग्रुप है, नेगेटिव नहीं। मतलब जिनमें उस आरबीसी की सतह पर आरएच एंटीजन देखने को मिला वो कहलाए आरएच पॉजिटिव, और जिनकी बॉडी में या जिनके ब्लड में आरबीसी की सतह पर, आरबीसी की सरफेस पे अगर आरएच फैक्टर नहीं मिला है तो वो कहलाया आरएच नेगेटिव, है ना। तो इसीलिए यहां पर इन ब्लड ग्रुप के साथ में ये भी चेक करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है कि वो पॉजिटिव है या नेगेटिव, है ना। ऐसा क्यों, उसके बारे में आपको अभी जवाब मिलेगा कि अगर मैंने ब्लड ग्रुप तो चेक किया लेकिन ये नहीं चेक किया कि उसमें आरएच पॉजिटिव था या नेगेटिव, उसको बिना चेक किए आपने ब्लड ट्रांसफ्यूज करा दिया, इसके कारण पहली बार में तो कुछ नहीं होगा लेकिन दूसरी बार में आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। वो कैसे, अब हम समझेंगे, है ना। तो ये आपको आरएच फैक्टर क्या है, आरएच फैक्टर, ये आरएच फैक्टर रीसस मंकी में सबसे पहले देखने को मिला था और वो मैमल्स में भी बच्चों देखने को मिला है, इसीलिए आ, इसको हम लोग आर एच फैक्टर को बारे में बात करने वाले हैं। ये जो आर एच के बारे में जिसने जिसने हमको बताया है वो है लैंडस्टाइनर और वेनर। इन्होंने रिसस मंकी के ऊपर रिसर्च किया और ये फैक्टर के बारे में उन्होंने बताया। इन्होंने बताया कि ओ नेगेटिव जो है वो यूनिवर्सल डोनर है। अभी तक हमको क्या पता है कि ओ जो था वो यूनिवर्सल डोनर था, ओ जो था वो यूनिवर्सल डोनर था, लेकिन नेगेटिव जो है बच्चों this will be universal donor. देखिए आर एच फैक्टर उस पर प्रेजेंट नहीं है, अगर प्रेजेंट होता तो वो पॉजिटिव होता, है ना। तो यहां पर नहीं है तो इसीलिए वो यूनिवर्सल डोनर तो है, है ना, वो यूनिवर्सल डोनर तो है, लेकिन अभी क्या होगा, ये पॉजिटिव और नेगेटिव की रिएक्शन भी हो सकती है, इसीलिए ये चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। इसके बाद में देखिए अगर आगे बात करें, ए बी पॉजिटिव जो था वो यूनिवर्सल एक्सेप्टर है, मतलब यहाँ पे एंटीजन और एंटीबॉडी की रिएक्शन के बारे में भी बात होगी, उसको भी ध्यान में रखा गया है ना। तो ये पॉइंट्स आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे साबित होते हैं, ना केवल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर आप इन फ्यूचर अगर डॉक्टर बन भी जाते हैं सो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ध्यान रखने वाली बच्चों है। इंडिया की अगर बात करें तो यहाँ पर अगर रेशियो देखा जाए तो आर एच एंटीजन जो है वो सबसे ज़्यादा या फिर डोमिनेंट हमको देखने को मिलता है। डोमिनेंट मतलब the character which will be able to express itself, है ना। दूसरी बात अगर हम करेंगे तो ये देखिए आर एच पॉजिटिव करीबन भारत में 97% लोग जो है वो आर एच पॉजिटिव है, उनमें आर एच पॉजिटिव एंटीजन या आर एच एंटीजन उनके ब्लड आरबीसी की सरफेस पे देखने को मिलता है, है ना। वैसे ही आर एच नेगेटिव वो लोग हैं जिनमें आर एच फैक्टर पूरी तरह से एब्सेंट था, उनके आरबीसी पर इस तरह का आर एच एंटीजन प्रेजेंट था ही नहीं, है ना। तो ये चीज हमने यहाँ पे समझी बच्चों। अगर पूरी दुनिया की बात करें, इंडिया की बात तो हो गई, अगर हम दुनिया की बात करें तो पूरी दुनिया में I I told you this thing कि 80 प्रतिशत, एटी परसेंट जो लोग हैं, है ना, वो आर एच पॉजिटिव है, और अगर नेगेटिव की बात करें तो वो 20% लोग हमको देखने को मिलेंगे। अब ये आर एच पॉजिटिव और आर एच ट्रांसफी जो भी हम लोग यहाँ पे ट्रांसफ्यूजन जो कर रहे हैं, इनके पॉजिटिव और नेगेटिव के मिलने के कारण there will be a issue, है ना। तो देखिए इसको कैसे हम इस पे एक एग्जाम्पल यहाँ पे लेते हैं कि किस तरह से ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर यहाँ पे साबित होता है। हम यहाँ पे एक R H positive, sorry R H negative हम इसको फीमेल को लेते हैं यहाँ पर। uh, तो इसमें जो समझना है वो ये कि जो फीमेल है, इस फीमेल का जो ब्लड ग्रुप है वो आर एच नेगेटिव है, है ना। इसने एक बार ब्लड जो है वो किससे लिया है, वो आर एच पॉजिटिव किसी भी मेल या फिर फीमेल से उसने ले लिया, मतलब ये दोनों डोनर्स हैं यहाँ पर और ये एक्सेप्टर है। इन्होंने ब्लड ग्रुप तो चेक किया था, लेकिन हुआ क्या है, प्रॉब्लम क्या हुई है वो यहाँ पर समझना है। देखिए सबसे पहली बार जब इन्होंने ब्लड को ट्रांसफ्यूज कराया तो देखिए ये इनके आरबीसी है, है ना, और ये इनके आरबीसी, इन फीम, ये जो यहाँ पर फीमेल जो है ये इस फीमेल का आरबीसी। देखिए होगा यहाँ पर ये कि जब भी यहाँ पर ये पहली बार इसको ज़रूरत पड़ी, किसी भी तरह का कोई इशू यहाँ पर होगा और उस इशू के कारण प्रॉब्लम ये हुई कि यहाँ पर ये आर एच एंटीजन, हम लोग यहाँ पर रेड से डिनोट कर रहे हैं, this is the R H antigen. अगर आर एच एंटीजन प्रेजेंट है मतलब क्या है कि वो आर एच पॉजिटिव है, है ना। ब्लड ग्रुप बिल्कुल वही है, ब्लड ग्रुप जो है बिल्कुल ए यहां पर हमको देखने को मिलेगा, मतलब एंटीबॉडी एंटीजन जो है यहां पर दूसरा साथ में, that is ये है आपका एंटीजन ए, है ना, ये हुआ। दूसरा यहां भी आपको क्या देखने को मिला कि ये जो था ये एंटीजन ए यहां पर फीमेल में हमको देखने को मिला। अब इन्होंने ब्लड को ट्रांसफ्यूज करा दिया, मतलब इस मेल ने इस फीमेल को ये ब्लड जो है वो डोनेट कर दिया। तो क्या होगा, पहली बार में क्या होगा वो हम यहाँ पे समझते हैं। पहली बार में हुआ ये कि जब ये ब्लड इसकी बॉडी में ट्रांसफ्यूज हुआ तो क्या हुआ, यहां से एंटीजन वहां पहुंचे, है ना, एंटीजन जो है वो यहां पर ट्रांसफर होते हैं। अब आगे क्या होगा, आगे होगा ये कि जब यहां पर ये आर एच पॉजिटिव या फिर आर एच फैक्टर यहां पे पहुंचेगा तो इसके कारण कौन एक्टिवेट हो जाएगा, यहां पर एक्टिवेट हो जाएगा आपका बी लिम्फोसाइट। बी लिम्फोसाइट हमने उसके बारे में भी बात करी है, है ना। तो बी लिम्फोसाइट यहां पे एक्टिवेट होगा और वो इस आर एच पॉजिटिव एंटीजन को डिटेक्ट करेगा और उसको पता लगेगा कि कोई फॉरेन पार्टिकल हमारे शरीर में आया है। अब होगा क्या, उसके कारण इस, इस बी के कारण क्या होगा, यहाँ पे दो तरह के सेल प्रोड्यूस होंगे, पहला तो प्लाज्मा होगा और दूसरा होगा यहाँ पर मेमोरी सेल्स। हमने ये चीज देखी थी कि टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट ये दोनों ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं मेमोरी सेल्स के प्रोडक्शन के लिए, है ना। मेमोरी सेल यहाँ पर होंगे लेकिन साथ में प्लाज्मा भी है, प्लाज्मा पूरी बॉडी में इधर उधर घूमता रहता है, they will be able to, uh, detect the thing. और जब इनको ये पता लगेगा कि आर एच पॉजिटिव या आर एच एंटीजन हमारी बॉडी में एंटर हुआ है तो इसके कारण यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर पहली बार, ये पहला डोज है ना बच्चों, तो ये पहली बार आ जाने के कारण या पहला ट्रांसफ्यूजन, अ, ट्रांसफ्यूजन हो जाने पर यहाँ पर क्या होगा, एंटीबॉडीज का प्रोडक्शन होगा और ये बनेगी आईजीएम और ज़्यादा बनेगी, लेकिन आई जी जी जो है वो यहाँ पे कम मात्रा में बनेगी, है ना। आई जी जी कम बनेगी और आई जी एम जो है वो यहाँ पर ज़्यादा एंटीबॉडी बनेगी। अब देखिए ज़्यादा पहली बार में प्रोड्यूस हुआ है, लेकिन कभी अब क्या होगा, एंटीबॉडीज यहाँ पे बन गई है। ये क्या बनी है, ये क्या बनी है, ये बनी है आपकी एंटीबॉडीज। और जब एंटीबॉडीज बन गई है भैया तो ये रिस्क है यहाँ पर। मतलब अब अगर दूसरी बार ये ट्रांसफ्यूज हुआ तो यहाँ पर बहुत बड़ा साइड इफेक्ट इसका देखने को मिलेगा। अब दूसरी बार किसी एक्सीडेंट की वजह से या फिर बर्थ किसी बच्चे को देते समय इसकी शादी हुई और बच्चे को अगर वो बर्थ दे रही थी तो बर्थ देते समय इसको ब्लड की ज़रूरत पड़ी और इसने फिर से इसी मेल को फ़ोन लगाया और बुलाया कि मुझे फिर से ब्लड की ज़रूरत पड़ी है। दूसरी बार यहाँ पे सेकंड जब ट्रांसफ्यूज़न जब होगा बच्चों, उसमें होगा ये कि जो यहाँ पर एंटीबॉडीज़ बन के तैयार खड़ी थी, अब ये एंटीबॉडीज जो हैं वो क्या करेंगी, वो अटैक करेंगी। किनके ऊपर अटैक करेगी, वो अटैक करेगी इसी के ब्लड के ऊपर, है ना। तो जैसे यहाँ पे दूसरी बार जब यहाँ पर उस ब्लड को ट्रांसफ्यूज करेंगे तो ये जो आरबीसी जो अब यहाँ पे आ रहे हैं इसके ऊपर ये एंटीबॉडीज यहाँ पे अटैक करेगी। दूसरी बार में आईजीजी जो है वो सबसे ज्यादा मात्रा में बनेगी, छोटी होती है और ये सबसे ज्यादा यहाँ पे बनेगी। And this is going to attack on the RBC which are going to be transfuse over there. और जैसे ही वो ट्रांसफ्यूजन यहाँ पे होगा, एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन हमको यहाँ पे देखने को मिलेगी बच्चों, जिसके कारण इसकी, इस फीमेल की डेथ यहाँ पे हो जाएगी। तो ये क्या है, ये आर एच पॉजिटिव और आर एच नेगेटिव का इफेक्ट है कि हमको इनका चेकअप कर लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये हमको ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको आर एच फैक्टर का इम्पैक्ट जो है वो यहाँ पे समझ में आया होगा। देखिए अभी यहाँ पे क्या बोला है हमको, इसमें बोला है कि अगर जब भी आप ब्लड ट्रांसफ्यूज कर रहे हैं तो आपको क्या करना होगा, आपको आर एच पॉजिटिव और आर एच नेगेटिव का पता लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने पहली बार में पता नहीं लगाया और आपने इसको ट्रांसफ्यूज कर दिया तो पहली बार में तो अगर आ, पहली बार में तो आपको ये प-, समस्या का पता नहीं लगेगा, लेकिन दूसरी बार में जब भी ये मेडिकल इमरजेंसी यहाँ पे पड़ती है तो ये जो एंटीबॉडी पहले ट्रांसफ्यूजन के कारण प्रोड्यूस हुई है, यही एंटीबॉडी वहाँ पर डेथ का कारण बनेगी और क्लॉटिंग का या फिर कहें एग्लूटिनेशन का कारण वो बनेगी और इस फीमेल की वहाँ पर हमको डेथ होती हुई दिखाई देगी। So this is the impact of this R H factor. तो वैसे ही हम मदर में भी हमको देखने को मिलेगा, यही वही एग्जाम्पल यहाँ पे, अगर मदर यहाँ पे आर एच नेगेटिव है, फादर यहाँ पे आर एच पॉजिटिव है, तो यहाँ पे बच्चा जो है, है ना, वो यहाँ पर देखिए उसने क्या बोला है, in this case the first pregnancy is completely successful. मतलब देखिए पहली बार में ये वही कंडीशन है कि पहली बार में जो एंटीबॉडीज जो बनी है, आई जी एम जो बन गई है बच्चों, वो यहाँ पर ज्यादा होगी, बल्कि आई जी जी जो है वो यहाँ पर कम मात्रा में बनेगी। लेकिन दूसरी बार क्या होगा, दूसरी बार में आई जी जी जो है, है ना, ये एंटीबॉडीज जो है this will be produce more in number, ये और ज्यादा यहाँ पे प्रोड्यूस होगी और दूसरी बार में ये पूरी तरह से अपना इंपैक्ट वहां पे शो करेगी, अपना इफेक्ट वहां पे शो करेगी। अब देखिए ये कैसे, तो देखिए अगर वो पहली बार जब प्रेग्नेंट हुई और उसने बेबी को बर्थ दिया, तो बेबी को बर्थ देते समय आपको ये पता है कि the baby will be covered by a layer जिसको हम लोग बोलते हैं प्लेसेंटा, है ना। तो प्लेसेंटा जो है उस प्लेसेंटा ने पूरी तरह से वहां पे बेबी को कवर करके रखा था और इसी प्लेसेंटा के कारण यहाँ पे किसी भी तरह की एंटीबॉडी या फिर बोले कि आरबीसी को बाहर जाने की अनुमति नहीं होती। मतलब बेबी का और मदर का दोनों का ब्लड जो है वो यहाँ पर सेपरेट रहता है, दोनों को मिलने नहीं दिया जाता है। कौन नहीं मिलने देता है? प्लेसेंटा नहीं मिलने देता है, है ना। तो पहली बार में जब भी अगर वो बर्थ हुआ और किसी भी कारण से अगर वहां पे आरबीसी जो है वो वहां पे रप्चर हुई है या फिर अगर वहां पे कोई भी ब्लड का ट्रांसफ्यूजन थोड़ा भी गलती से अगर हुआ है तो यहाँ पर एंटीबॉडी का प्रोडक्शन हो जाएगा। और जब दूसरी बार अगर वो बेबी का, बेबी को अगर बर्थ देगी, है ना, बेबी को अगर वो दूसरी बार बर्थ दे रही है और अगर बच्चे का ब्लड ग्रुप उसके ब्लड ग्रुप से अपोजिट है, मतलब मदर का ब्लड ग्रुप पॉजिटिव है और बेबी का नेगेटिव है, तो यहां पर एंटीबॉडी प्रोड्यूस हो जाने के कारण क्या होगा, उस बेबी की लाइफ पे क्वेश्चन मार्क वहां पे लग जाएगा, है ना। लेकिन वो कब होगा, वो सेकंड डिलीवरी में होगा और उस कंडीशन को हम क्या बोलेंगे, उस कंडीशन को हम बोलेंगे erythroblastosis fetalis. What it will be called बच्चों, it will be known as erythroblastosis fetalis. इसमें यह होगा कि इरिथ्रोब्लास्टोसिस, ब्लास्टोसिस मतलब कि इरिथ्रो, इरिथ्रोसाइट कौन है आपके, आपके आरबीसी है ना, उसका ब्लास्टोसिस, ब्लास्टोसिस मतलब अब वो रप्चर यहाँ पे हो जाएंगे और उसके रप्चर होने के कारण what is going to be happen और किस में हो रहा है, बेबी के ऊपर ये हो रहा है, तो ये प्रॉब्लम हमको देखने को मिलेगी कि वहां पे एग्लूटिनेशन होगा और बेबी की जान वहां पे चली जाएगी। इसलिए इसको बचाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इस ये एग्लूटिनेशन वहां पे ना हो, इसको बचाने के लिए what we will do, वहां पर हम एक इंजेक्शन उसको डिलीवरी के समय दे देते हैं, उसको कहा जाता है एंटी आर एच डोज, है ना। एक एंटी आर एच डोज वहाँ पे दे दिया जाता है जिससे ये एंटीबॉडी का प्रोडक्शन वहाँ पे नहीं होता है, है ना। लेकिन इसका इफेक्ट आपको कब देखने को मिलेगा, दूसरे, दूसरी बार कांटेक्ट में आने के कारण, है ना। तो ये बच्चों एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये, आ, ये आपके आर एच फैक्टर के कारण बच्चों यहाँ पे हो रहा है। अब हम ब्लड की जब हम इतनी सारी बातें कर चुके हैं तो उसके फंक्शन को भी यहाँ पर बहुत अच्छे से समझ सक-, समझ लेते हैं, क्योंकि केवल ब्लड ग्रुप ही नहीं, यहाँ पे बाकी के भी आपको फंक्शंस आपको याद रखने होंगे कि किस तरह से this blood will be very much important for the body. इसमें पहला जो, पहला जो पॉइंट आता है कि सबसे पहले तो ये गैसेस के ट्रांस-, ट्रांसपोर्टेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। जैसे अगर हम बात करें, हम लंग्स की अगर लंग्स के एग्जांपल से समझें तो बच्चों आप ब्रीद इन करते हो और ब्रीद आउट करते हो। जब आप ब्रीद आउट करते हो तो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से बाहर चली जाती है और अंदर कौन आ जाता है, ऑक्सीजन यहाँ पे आ जाता है। अंदर कहाँ पर आ जाता है, लंग्स के अंदर तो आया ही है, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे कन्वर्जन होगा from what to what. This is going to convert, your blood is going to convert into what? ये जो ब्लड है ये कन्वर्ट हो जाने वाला है ऑक्सीजनेटेड से डी डीऑक्सीजनेटेड से ऑक्सीजनेटेड में ये कन्वर्जन आपके लंग्स में हो रहा है। मतलब क्या हो रहा है कि आपके हीमोग्लोबिन पे ऑक्सीजन ने आकर बॉन्ड बनाया, उससे दोस्ती वहाँ पे कर ली है और उसी दोस्ती हो जाने के कारण आपका ये ब्लड ऑक्सीजनेटेड बन चुका है ना। डीऑक्सीजनेटेड से ऑक्सीजनेटेड ब्लड ये बन के यहाँ पे हमारे सामने है बच्चों, और ये ब्लड पूरी बॉडी में सप्लाई होगा। मतलब ये ब्लड ही है जो पूरी बॉडी में आपके हर एक सेल तक या टिश्यू तक या ऑर्गन तक it will be responsible to transport gases, है ना। और वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर again it will come back to the lungs, ताकि आप ब्रीद आउट कर सके, आप उस कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सेल आउट कर सके। मतलब ये एक तरह का रेस्पिरेटरी ऑर्गन में भी बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे है। ब्लड जो है वो बहुत सारा न्यूट्रिएंट एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। ये आपके एलिमेंट्री कैनाल या फिर आपकी विलाय में ये देखने को मिल सकता है। विलाय का स्ट्रक्चर आपको बच्चों याद होगा, उसी विलाय में हम लोगों ने ये भी देखा है कि this villi will contain what, it will contain some blood capillaries in it. इसमें क्या होगा, इसमें ब्लड कैपिलरीज यहाँ पे देखने को मिलेगी और ये जो ब्लड कैपिलरीज है, these blood capillaries will be responsible for the transportation of whatever kind of food you people are going to eat, है ना। तो देखिए इससे होगा क्या, इससे होगा ये कि जो भी खाना The digested food which is moving over here inside the small intestine. ये क्या है बच्चों, हम स्मॉल इंटेस्टाइन को समझ रहे हैं यहाँ पर। उसी स्मॉल इंटेस्टाइन में, उसी स्मॉल इंटेस्टाइन में this process is going to be happen over here, है ना। कैसे ये हो रही है वो मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ कि स्मॉल इंटेस्टाइन में this kind of villi will be there. ये क्या है बच्चों, विलाई, है ना। तो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ये विलाई है। These villi will contain some kind of pores on it, इस पे कुछ पोर्स यहाँ पे होते हैं, है ना, और उनकी मदद से, uh, this food, the food which is moving over here, the digested food which is moving over here, this is going to mix, this is going to transport directly to the blood, uh, capillaries which are there inside a villi or villus, है ना। विलस के अंदर जो यहाँ पर ब्लड कैपिलरीज है, उस ब्लड के साथ में आपका खाना जो है वो पूरी तरह से यहाँ पे मिक्स हो जाता है। Now this food will be carried towards the other part of the body, जहाँ पर इसका यूटिलाइजेशन होगा। क्यों यूटिलाइजेशन होगा? क्योंकि आपकी बॉडी में एनर्जी का प्रोडक्शन होना बहुत ज़रूरी है, और वो एनर्जी मतलब एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट जो वहां पे बनने वाला है बच्चों, उसका प्रोडक्शन इसी फूड के इस ब्लड में मिक्स हो जाने के बाद ही it will be possible, है ना। तो ये चीज हमको यहाँ पे समझ में आई। मतलब एलिमेंट्री कैनाल में भी आपके डाइजेशन की प्रोसेस के हो जाने के बाद the food will be carried out towards a different part of your body, it will be done with the help of your blood only, है ना। तो ये ब्लड का दूसरा फंक्शन। दूसरी बात, तीसरे फंक्शन की अगर बात करें तो ये हार्मोन्स को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए बहुत रिस्पॉन्सिबल है। आप रात को बाहर निकले हैं, कुछ डॉगीज ने आपको वहां पर घेर लिया है, आप अपनी जान बचा के भागे हैं, तो भागते समय आपका ब्लड प्रेशर जो है वो यहाँ पर बढ़ जाएगा। और ये ब्लड प्रेशर जब बढ़ेगा बच्चों, तो ये ब्लड प्रेशर बढ़ने के पीछे कारण क्या होगा? ताकि आपकी बॉडी में ऑक्सीजन का सप्लाई थोड़ा तेज हो सके, है ना, आपकी बॉडी में एनर्जी का प्रोडक्शन भी थोड़ा तेज हो सके या ज़्यादा एनर्जी का प्रोडक्शन हो ताकि हम तेज दौड़ सके। आपकी थिंकिंग कैपेसिटी जो है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। और ये सारी प्रोसेस जो आपकी बॉडी में हो रही है it, it is because of blood pressure. मतलब आपके हार्ट को यहाँ पर ज़्यादा मूव कराना है, आपकी हार्ट बीट यहाँ पर बहुत तेज़ हो जाएगी बच्चों, है ना। आपकी हार्ट बीट जो है वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो जाएगी उस डॉग से आपको बचाने के लिए। मतलब आपका ब्लड ही है जो रिस्पॉन्सिबल है आपकी पूरी बॉडी में हार्मोन्स को एक जगह पहुंच, एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए, क्योंकि ये सारी प्रोसेस तुरंत ही शुरू हो सके इसके लिए आपकी किडनी के ऊपर एक कैप लाइक स्ट्रक्चर जो होता है जो येलो कलर से हमको हमारी बुक्स में देखने को मिलता है which is known as adrenal gland, है ना। ये क्या कहलाती है बच्चों? ये कहलाती है एड्रिनल ग्लैंड। और ये एड्रिनल ग्लैंड जो है this is responsible for the production of adrenaline, है ना। ये क्या है, ये क्यों रिस्पॉन्सिबल है, किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है? तो ये एड्रिनल ग्लैंड एड्रेनालिन के प्रोडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है और वो एड्रेनालिन ब्लड की मदद से पूरी बॉडी में फैल पाता है और पूरी बॉडी में फैल जाता है, उसके बाद ही oxygen, blood pressure, heart beat, thinking capacity, ये मेटाबॉलिक एक्टिविटी, ये सारी चीज़ें तेज़ हो पाती है बच्चों। इससे ये पता लगता है कि ब्लड जो है is responsible for the transportation of hormones also. और आगे अगर बात करें बच्चों तो ये, अ, जब एक सेल से दूसरे सेल के पास में पहुँचता है, मान लीजिए ये आपका एक सेल है, है ना, तो इसको इन्होंने क्या करा, इसको ऑक्सीजन का सप्लाई किया, इसको फूड का सप्लाई किया, और जब इसके अंदर यहाँ पर मेटाबॉलिक एक्टिविटीज पूरी हो जाएगी बच्चों, then this the transportation which is done with the help of blood, ये जो ब्लड की मदद से यहाँ पे जो ट्रांसपोर्टेशन हुआ था बच्चों, now the now the cell is going to put what, ये सेल क्या करेगा, ये सेल जो है वो यहाँ पर अपना वेस्ट मटेरियल या मेटाबॉलिक वेस्ट जो है they are going to drop into blood, ये ब्लड के अंदर ड्रॉप करेंगे। मतलब ये बिल्कुल वैसे ही है जब भी हम किसी भी तरह के रिचुअल को परफॉर्म करते हैं तो उन सारी चीज़ों को विसर्जित करने के लिए we will put it in the river, है ना। और वैसे ही कुछ हमारे यहाँ पे ब्लड भी, ब्लड में भी होता है कि बाकी के सारे cells, because they will not be able to come out to throw the गीला और सूखा वाला कचरा अलग-अलग, तो what they will do, they will drop it in the blood. और ये ब्लड जो है now this need to go for the process of filtration, क्योंकि अभी इस वेस्ट के आ जाने के कारण there will be a change in the pH also, there will be a change, there will be a change because of this toxin which is dropped by different muscles and the tissues of your body. तो इसको यहाँ पर एक्सक्रीशन के लिए किडनी में जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा और इसका फिल्ट्रेशन होगा, तभी आपकी बॉडी से ये वेस्ट मटेरियल बाहर आ पाएगा, है ना। This is going to responsible for the maintenance of the body temperature also. आपकी बॉडी में आप ठंड के दिनों में अपने हाथ जो है आपने आग जलाकर अपने हाथ को गर्म किया और उस हाथ से जब गरम गरम, अ, ब्लड जो हो जाएगा, आपके हाथ में भी ब्लड है बच्चों, है ना, कैपिलरीज वहाँ पर है, हीट उसमें आ जाएगी and whenever it will move towards the other part of your body, तब ये हीट जो है this is going to regulate throughout the body, मतलब ये आपके बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है। उसके बाद में बच्चों ये ब्लड जो है ये इम्यूनिटी हमारी बॉडी में मेंटेन रखता है। मैंने आपको अभी बताया था कि आपके नेचुरल किलर सेल्स, है ना, आपके टी सेल्स है ना, जितने भी सेल्स आपने देखे हैं, टी सेल्स के बारे में बात करी हम लोगों ने, नेचुरल किलर सेल्स की बात करी हम लोगों ने, है ना। तो ये किलर सेल्स ज़्यादा ना हो जाए इसलिए सप्रेस करने वाले टी सप्रेसर सेल्स वहां पे प्रोड्यूस होना बहुत ज़रूरी है बच्चों। टी हेल्पर सेल्स आपकी पूरी बॉडी में घूमते रहते हैं, है ना, और आपकी बॉडी में क्या करते हैं वो वो वहां पर सही समय पर एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करवाते हैं, है ना। तो एड्स के कारण क्या हुआ? एड्स के कारण ये हुआ कि आपके एंटी, ये जो आपके टी एच सेल्स जो है, मतलब हेल्पर सेल्स जो है बच्चों, वो यहाँ पर डिस्ट्रॉय कर दिए जाते हैं, कि पूरी तरह से इनका प्रोडक्शन रोक दिया जाएगा। एचआईवी यही तो करता है कि आपकी बॉडी में एंटीबॉडी का प्रोडक्शन पूरी तरह से रुक जाएगा। इसके कारण क्या होगा, अब आपके जो शरीर में जो इम्यूनिटी जो है वो पूरी तरह से कोलैप्स हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। वैसे ही ये जो किलर सेल्स हैं, है ना, ये कब प्रोड्यूस हो रहे हैं? जब भी आपकी बॉडी में इन्फेक्शन होगा, आपको बुखार है या फिर और किसी भी तरह का इन्फेक्शन अगर आपको हुआ है, या कैंसर वाली कंडीशन हम बोल सकते हैं कि अगर कैंसर वहां पर हुआ है तो ये जो है, ये कुछ सेल्स जो है वहां पर जब वो डीनेचर होते हैं तो वो अपनी बॉडी से एक केमिकल का प्रोडक्शन करते हैं। That chemical will be identified this kind of cells. ये के सेल्स जो है these are responsible for what, है ना। तो ये कैंसर वाली कंडीशन में क्या करेंगे बच्चों, these will be responsible to kill that particular type of cell over there. और ये सेल खुद, ये ना केवल कैंसर वाली कंडीशन में बच्चों, लेकिन अगर आपका सेल किसी वायरस से भी इन्फेक्ट हुआ है, इन that condition also ये उस पर भी अटैक करेंगे। और अगर मान लो अगर ये सेल बहुत ज़्यादा बढ़ गए तब, अगर ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो हमारे पास में सप्रेसर सेल्स भी हैं, ये सप्रेस इनको करते रहते हैं, इनको रोकते रहते हैं, भैया शांत, गदाधारी भीम शांत, और इस तरह से these cancer these killer cells will be suppress और ये आपके बाकी के सेल्स को अफेक्ट नहीं कर सकते हैं, है ना। तो ये आपको समझ में आया। अब बच्चों देखो यहाँ पर ये हो रहा है कि जब ये आपको वायरस यहाँ पे हुआ है, है ना, तो अभी देखिए अभी जब कोविड पेंडेमिक यहाँ पे हमको देखने को मिला है, उसके बाद में होगा ये कि इम्यूनिटी आपकी बहुत कम हो गई है। जिन लोगों की इम्यूनिटी कम हो गई है उनको इन फ्यूचर यहाँ पर कैंसर की समस्या सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगी, है ना। कैंसर की समस्या यहाँ पे बढ़ेगी, इसीलिए हमको ज़रूरत है कि हम हमारे इम्यून सिस्टम को अब स्ट्रॉन्ग करें, हमारी इम्यूनिटी को यहाँ पे बढ़ाएं, तभी हम आने वाले फ्यूचर में हम कैंसर से बच पाएंगे, है ना। उसके बाद में देखिए दूसरा, ये आपके ब्लड ब्लड लॉस को रोकता है। क्लॉटिंग यहाँ पर रिस्पॉन्स, क्लॉटिंग यहाँ पर होती है। ये क्लॉटिंग जो है वो किसके कारण होती है? वो होती है आपके प्लेटलेट्स के कारण। प्लेटलेट्स क्या करेंगे? They will be responsible for the clotting over there. उस ब्लड को वहाँ से लीक होके बाहर जाने से बचाने वाले these cells will be there बच्चों। तो ये क्लॉटिंग के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होगा, है ना। उसके बाद में देखिए, ये सारे फंक्शंस आपने जब उस ब्लड के देख लिए हैं तो blood is not only responsible for the transportation of things, लेकिन ये आपकी बॉडी में वाटर का सप्लाई भी एक जगह से दूसरी जगह कर रहा है। ये वेस्ट मटेरियल के लिए फिल्टर होने आ, जाता है और बाकी सारे वेस्ट मटेरियल को वहाँ से बॉडी से बाहर निकलवाता है। तो ब्लड कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसका अमाउंट आपको मालूम है कि उसकी क्वांटिटी आपको पता है कि कितनी क्वांटिटी में कितनी क्षमता के साथ में it will be able to perform the function over there. लेकिन अगर किसी भी कारण से इसमें किसी भी कार्पसल्स का नंबर घटता या बढ़ता है तो उसका इफेक्ट भी आपकी बॉडी पर देखने को मिलेगा।